आठ तरीक के अंदोलन में बंद में शामल होकर इसका सरकार को दस दे किजे लोग अब आपके बस में नहीं है कि इतने साल हो गैस मुद्दी की मन की बात हम सुन रहे हैं कि सामनों की मन की बात सुने ताजा इस्तिती ये है कि दिल्ली के इन बॉर्डर्स की तरह सरकार और किसानों के बीच आपसी सुलह के सारे रास्ते भी बंद हो चुके हैं और अब किसानों को सिर्फ एक ही रास्ता नजर आ रहा है जो भारत बंद की तरफ जाता है पांच दौर की बात्चीत हो चुकी है लेकिन अभी तक कोई नतीजा क्यों नहीं निकला अखिर वो बात्चीत कैसी हो रही है कि पांच बार बैठे आप लोग और अभी तक कोई नतीजा नहीं निकल रहा है कपिल जी पूरे दिन दिल्ली की सीमाओं पर डटे किसानों की महा पंचायतें चलती रही बारत बंद को सफल बनाने के लिए किसान नेताओं के बीच मंत्रणाएं चलती रही हर तरफ से एक ही आवाज उठी एक तरफ किसान है और बैरिकेट के दूसरी तरफ जवान है इन दोनों के बीच सरकार है जिसके पास समाधान है लेकिन सरकार समाधान निकालेगी तो किसानों की मांग है कि जब तक कानून वापस नहीं होगा हम यहां से नहीं जाएंगे वो अपना हक लेने आए हैं लेकिन यहाँ पर जो वैवस्ता लगाई गई है वो इसलिए कि किसान किसी भी तरह से शहर की भीतर ना प्रवेश करने पाएं। नहीं मानते हैं तो यह सोचने कि हम राज करते हैं अपनी मन मनी चलीगी। तो यह तो ना मुगल रहे ना कोई राक्षेश रहे जैसे तो यह भी नहीं रहेगा। की कोशिशें नाकाम साबित हुई हैं लेकिन भारत बंद करने पर आमादा किसानों के समर्थन में लगातार इजाफा होता जा रहा है। बॉक्सिंग रिंग के चैंपियन विजिंदर सिंग किसाना अंदोलन के रिंग में उतरे और किसानों के समर्थन में राजीव गांधी खेल रतन अवार्ड लोटाने की चितावनी देडाली अभी तक किसान अंदोलन की टेंशन थी अब सरकार को भारत बंद की टेंशन सता रही होगी खुल मिलाकर ऐसा लगता है कि तीन नए कृशिक पानूनों पर किसानों के विरोज से सरकार चोतरफा घिर चुकी है बिल्कुल वैसे ही जैसे किसानों ने दिल्ली को चारो तरफ से घेरा हुआ है उपर से कॉंग्रिस नेता नौजोट सिंग सिध्धू और जले पर नमक छिड़क रहे हैं दूद को भठी पे रखो तो दूद का उबलना निश्चित और किसान में रोश और आक रोश जगा दो तो सरकारों का हकूमतों का तख तो ताज उलटना निश्चित नवस्कार मैं हूँ अंजना ओमकश्यप हमें उमीद है ये वीडियो आपको पसंद आया होगा लेटेस्ट खबरों के लिए यूँ ही देखते रहें आज तक और इस वीडियो के पसंद आने पर लाइक, शेर और सब्सक्राइब करना ना भूले